Hello friends, welcome to DCS Learning. In this video, we will discuss the English Proficiency answer key with solution for Group A aspirant. जो जो लेवल वन या ग्रुप ए एस्पिरेंट है उनका सेट ए का आंसर की हम डिस्कस करेंगे। देखिए ए बी सी डी चारों सेट का जो क्वेश्चन सेम है तो आंसर एंड सॉल्यूशन भी सेम होगा। Accordingly you can match the questions, okay, and a separate answer key will also be provided very soon. तो ये CEE 2022 का आप देख सकते हो इंग्लिश का आंसर की है, ठीक है। यहाँ पे देखो ये जो भी है मैंने आपको ऑलरेडी टीचिंग एप्टीट्यूड के आंसर के बताया था कि किस तरह का पैटर्न रहता है, ठीक है। तो डायरेक्टली चलते हैं हम लोग पार्ट ए मतलब English Proficiency का हम लोग क्वेश्चन एंड आंसर की देखेंगे। So this is you can see expected time was 20 minutes, but you can complete the question in 25 to 30 minutes also. You can take easily 25 minutes to complete this question, ठीक है। अगर आप नेक्स्ट uh, टाइम देने वाले हो तो टाइम मैनेजमेंट स्ट्रैटेजी में साथ ही साथ आपको बताता हुआ चलूँगा। ओके, देखो first there was a passage जिसमें आपको पाँच क्वेश्चन थे। Then after that five questions normal grammar questions were there, like for example your preposition, conjunction, okay, then your uh, uh, tense question will there, then uh, your vocabulary were there, okay, and uh, some uh, synonym was also there, okay. So tense, synonym, antonym जैसे हमने सिलेबस में देखा था, सिलेबस के अकॉर्डिंग ही क्वेश्चन आया है। बट लेवल वन में एक चीज़ है कि इस बार दो पैसेज दिया हुआ है, मतलब पैसेज में कॉम्प्रहेंशन में ही दस क्वेश्चन है, आपके जो सेंटेंस रीअरेंजमेंट में कोई क्वेश्चन इस बार नहीं दिया गया है। Okay, so accordingly we will prepare for the next year. But जब भी हम प्रिपरेशन करेंगे, ऐसा नहीं कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एक साल का देख के पढ़ेंगे, हम एटलीस्ट जितने भी साल का हुआ है, पाँच छः साल का, अभी छः साल हो चुका है 2015 से लेके अभी छः साल हो गया है, दो साल हुआ नहीं था एग्जाम, तो उसके अकॉर्डिंग हमको प्रिपरेशन करना चाहिए। Okay, so let's start the discussion. देखो first question, first question is about the one to question number one to five is your passage. So in this passage you have to read the passage. आप ऑब्वियसली जो एग्जाम दे चुके हैं वो पढ़ चुके होंगे डेफिनेटली, जो नहीं दिए उनको मैं एक बार एक्सप्लेन करके बाद में हम जो ऑनलाइन क्लासेस हमारा होता है उस टाइम में अच्छे से एक्सप्लेन करके आइदर मैं बताऊंगा या फिर जो हमारे इंग्लिश टीचर होंगे वो बताएंगे आपको, ठीक है। तो देखो फर्स्ट क्वेश्चन दिया था the word pollution in sentence number one means. यहाँ पे जो सेंटेंस नंबर वन है यहाँ पे क्या लिखा है, the problem of water pollution by pesticides can be understood only in context as part of the whole to which it belongs the pollution of the total environment of mankind. यहाँ पे बोल रहा है वाटर पोल्यूशन का जो प्रॉब्लम है बाय द पेस्टिसाइड, इसको इस तरह से समझ सकते हैं कि जो होल प्रॉब्लम हो रहा है उसका एक पार्ट है, ठीक है। एनवायरनमेंट में या फिर मैनकाइंड के लिए जितनी भी तरह का पोल्यूशन हो रहा है उसका एक पार्ट है, ठीक है, वाटर पोल्यूशन। तो यहाँ पे पोल्यूशन का मतलब क्या पूछ रहे हैं, डिजीज नहीं है, इन्फेक्शन नहीं है या फिर सिकनेस नहीं है, दिस इज ए कॉन्टामिनेशन, ठीक है। मतलब कुछ जो हमारे एनवायरनमेंट में कुछ कंटामिनेशन, कुछ कुछ पॉल्यूटेंट मिल गया है, that is called contamination. So the answer will be your contamination.
नेक्स्ट द सेकंड क्वेश्चन देखो, द वर्ड मिलांज मीन्स, मिलांज का मतलब क्या है? तो यहाँ पे देखो एक सेंटेंस लिखा है, many of the chemical agents in this alarming melange, alarming melange initiate and augment the harmful effects of radiation through water uses. देखो हम क्योंकि अभी क्वेश्चन आंसर डिस्कशन कर रहे हैं, टाइम कम है, तो इसलिए मैं डायरेक्ट पूरा पैसेज को पढ़ के आपको नहीं समझा रहा हूँ। जो लोग एग्जाम दे चुके हैं उनके लिए है, जो लोग एग्जाम देने वाले हैं उनके लिए फिर से मैं इस वीडियो को बनाऊंगा और डिटेल में समझाऊंगा। डायरेक्टली हम डायरेक्टली इसका आंसर मैं आपको बताता हूँ। द वर्ड मेलांज मीन्स क्या है? देखो सेंटेंस को अगर आप पढ़ोगे क्या लिखा है यहाँ पे, many of the chemical agents in the alarming melange initiate, मतलब इसका मतलब ये है कि बहुत सारे केमिकल एजेंट्स का एक खतरनाक, खतरनाक कॉम्बिनेशन, ठीक है, अलार्मिंग मिलांज मतलब बोल सकते हो आप खतरनाक कॉम्बिनेशन, या फिर एक मतलब अलार्मिंग मतलब क्या है, आपको एक चेतावनी देने वाला, ठीक है, आपको चेतावनी देने वाला एक कॉम्बिनेशन इनिशिएट करेगा या ऑगमेंट करेगा हार्मफुल इफेक्ट को of radiation through water uses, मतलब हार्मफुल इफेक्ट को ये क्या करेगा, इनिशिएट या ऑगमेंट, तो ये खतरनाक है यहाँ पे ऑब्वियसली ऐसा बोल सकते हो। या फिर आपका अलार्मिंग मतलब चेतावनी देने वाला कॉम्बिनेशन, कॉम्बिनेशन यहाँ पे क्या होगा, ट्रांसफॉर्मेशन नहीं है, इन्फिल्ट्रेशन भी नहीं है, एसोसिएशन और कॉम्बिनेशन में आप कंफ्यूज हुए होंगे। तो एसोसिएशन देखो एक आप मतलब पॉजिटिव नेगेटिव एसोसिएशन होता है, लेकिन यहाँ पे जिस तरह से ये बोल रहा है ना, ये अलार्मिंग के साथ ऑब्वियसली क्या होगा, combination is the more perfect one. So combination will be the answer. The word melange means combination. Next, there was a threat of widespread contamination of ground water. आप यहाँ पे बोल रहा है कि जो ग्राउंड वाटर था उसका वाइड स्प्रेड कंटामिनेशन हुआ था, ठीक है। So there is a widespread, uh, there is a threat of widespread contamination of ground water. देखो यहाँ पे भी जो कंटामिनेशन हुआ है ना, इसमें भी आप इस, इस चीज़ को कंफर्म कर सकते हो कि जो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर होगा कंटामिनेशन। ओके, सो नेक्स्ट देखो थर्ड क्वेश्चन में बोल रहे हैं there is a threat of widespread contamination of ground water because, इसका, इसका आंसर क्या होगा? देखो यहाँ पे, यहाँ पे पैसेज को पढ़ो, पैसेज को पढ़ो तो पढ़ोगे तो पैसेज के अंदर ही ये चीज़ मिलेगा, ठीक है। आ, हाँ, यहाँ पे देखो, for the most of, uh, most part this pollution is unseen and invisible and also a threat of widespread contamination of ground water. यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा? The answer of this question will be what, chemical and pesticide. यहाँ पे क्या होगा, chemical and pesticides are vastly use. क्यों, क्यों ग्राउंड वाटर में कंटामिनेशन हो रहा है? तो ग्राउंड वाटर में कंटामिनेशन हो रहा है because your chemicals and pesticides are used. यहाँ पे आप देख सकते हो rain falling on the land with chemical spread settle down through pores and cracks in the soil, उसके बाद वो ग्राउंड वाटर में जाता है, ठीक है। तो इसका सिंपल सा आंसर है यहाँ पे, रेन आर स्केयर्स नहीं है, लेस नंबर ऑफ ट्रीज नहीं है, रिवर्स आर गेटिंग ड्राइड नहीं है, जो पैसेज के अंदर है। जब भी आपका कॉम्प्रहेंसिव पैसेज के ऊपर क्वेश्चन आएगा, जो पैसेज के अंदर है उसको आपको लिखना है, आपके मन के अनुसार या फिर आपको लॉजिकली साइंटिफिकली जो सही लगता है वो नहीं लिखना है। कभी-कभी क्या होता है पैसेज के अंदर कोई चीज़ गलत भी लिखा है लेकिन पैसेज में वो लिखा है तो हमारे लिए वो सही है, तो हमको वो सही मानना पड़ेगा क्योंकि वो पैसेज में लिखा हुआ है। That's why answer will be here C, बाकी तीनों पैसेज में नहीं लिखा है। Next, the word gunk refers to, gunk का मतलब क्या होता है?
यहाँ पे देखो गोंग यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे here the word gunk is written. यहाँ पे क्या लिखा है देखो, ever since the use of chemical sprays the problem of water, uh, the problem of water purification have become complex and in river all waste combined to produce deposits that scientists refer to as gunk. तो ये जो कॉम्बिनेशन ऑफ डिपॉजिट्स है उसको वेस्ट कॉम्बिनेशन ऑफ डिपॉजिट्स को क्या बोला जा रहा है, गंक बोला जा रहा है। तो यहाँ पे क्या होगा, micro found in water supply नहीं होगा, डोमेस्टिक वाटर सप्लाई नहीं होगा, यहाँ पे क्या होगा, to nuclear fallout in river नहीं होगा। क्या सिंपली क्या होगा आपका, to the unidentifiable deposit found in river, ठीक है, unidentifiable deposits found in river, because यहाँ पे हमने डिस्कस किया है, ये सुनो यहाँ पे लिखा है सिंपली कि जो वेस्ट कॉम, यहाँ पे लिखा है all waste combined to produce deposits, deposits लिखा है, ठीक है, जो डिपॉजिट्स वेस्ट प्रोडक्ट का डिपोजिशन को हम गंक कह रहे हैं, तो यही आंसर होगा ऑब्वियसली। नेक्स्ट देखो, which of the following is not related to a chemical except, इसमें से कौन सा एक केमिकल नहीं है बोल रहे हैं, ठीक है, which of the following is not related to chemical, इसमें से कौन सा केमिकल के साथ रिलेटेड नहीं है एक्सेप्ट। तो देखो पेस्टिसाइड, पेस्टिसाइड क्या है, पेस्टिसाइड ऑब्वियसली क्या है, एक आपका केमिकल है, ठीक है। हीट हीट आपका केमिकल नहीं है, पॉल्यूटेंट्स आपका केमिकल नहीं है, सैंड आपका केमिकल नहीं है, तो केमिकल कौन सा है, केमिकल है आपका पेस्टिसाइड। देखो क्वेश्चन को अच्छे से समझना है, यहाँ पे, यहाँ पे बोल रहा है which of the following is not related to chemicals, इसमें से कौन सा केमिकल के साथ रिलेटेड नहीं है, एक्सेप्ट मतलब कौन सा रिलेटेड है, इसको इस, इस, इस तरह से समझना पड़ेगा। बहुत लोग इसको गलती से सैंड भी लिखे होंगे, लेकिन सैंड आंसर नहीं होगा। Which of the following is not related to chemical, इसमें से कौन सा केमिकल के साथ रिलेटेड नहीं है, एक्सेप्ट मतलब एक रिलेटेड है बाकी तीन नहीं है। इस तरह से समझना है। कुछ बहुत लोग इसका आंसर को गलत सोचे होंगे। हीट केमिकल है क्या, नहीं है। पॉल्यूटेंट्स केमिकल है क्या, केमिकल नहीं है, पॉल्यूटेंट्स पॉल्यूटेंट्स ही है, दे आर नॉट केमिकल, ठीक है। सैंड केमिकल है क्या, सैंड भी केमिकल नहीं है। तो केमिकल कौन सा है, पेस्टिसाइड जो हम ऐड करते हैं, केमिकल पेस्टिसाइड ये केमिकल है, ये सुनो, इसको हम ऐड करते हैं। पॉल्यूटेंट्स केमिकल के हिसाब से हम ऐड नहीं करते, वो ऑटोमेटिकली बिकॉज ऑफ पॉल्यूशन वो केमिकल डालने से पॉल्यूटेंट्स बनता है, लेकिन वो केमिकल नहीं है। Remember this thing. So pesticide will the correct answer in this question. Next question देखो, select the most appropriate option to fill in the blanks. He must train very hard, और यहाँ पे क्या होगा, he must train very hard dash he lose the competition. इसको बहुत ज़्यादा ट्रेन होना पड़ेगा, ठीक है, या फिर कर उसको बहुत ज़्यादा ट्रेनिंग चाहिए, नहीं तो वो कंपटीशन हार जाएगा, और he will lose the competition. तो और होगा आइदर नॉर नाइदर तब लगता है जब दो इवेंट्स लिखा होता है, ठीक है, either you have to work hard और you will fail, ठीक है, इस तरह से फॉर एग्जांपल होता तो आइदर आगे रहेगा, यहाँ पे और रहेगा, तो आइदर या फिर नाइदर आगे रहता है तभी बीच में और या नॉर लगता है, तो यहाँ पे तो इस तरह का सेंटेंस नहीं है, तो आइदर, तो इसीलिए आइदर नॉर या नाइदर नहीं लगेगा, आपका और ही लगेगा, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं, a small but strange creature emerge from its hole while I dash on the sea. देखो ये जो है आपको पढ़ाया था, मैंने ही पढ़ाया था आपको, हमारे इंग्लिश टीचर ही पढ़ाए थे कि जब दो कंजिक्यूटिव इवेंट होता है उसमें से जो इवेंट, ठीक है, जो इवेंट, अ, एक मतलब सडनली होता है उसमें क्या लगता है, उसमें वो या फिर वो, वो चीज़ ऑलरेडी मतलब जब सेकंड ऑप्शन जो पहला चीज़ चल रहा था, ठीक है, जो फर्स्ट इवेंट होता है उसमें आपका प-, अ, पास्ट आपका कॉन्टिन्यूस लगता है, और जो चीज़ सडन होता है या फिर सेकंड इवेंट होता है उसमें हमने डिस्कस किया था कि उसमें सिंपल लगता है, ठीक है। यहाँ पे देखो फर्स्ट कौन सा है, जो चीज़ चल रहा था वहाँ पे आई वॉज वॉकिंग, यहाँ पे मैं यहाँ फॉर एग्जांपल अगर मैं इसको मैं मान के चलूँ कि मैं ये कर रहा था, a small but strange creature emerge from its hole while I क्या होगा, वॉक नहीं होगा, वॉच वेंट वॉकिंग नहीं होगा, I am walking या हैड वॉक्ड, ठीक है। देखो यहाँ पे I am walking, uh, emerged बोल रहा है ना, सो आई वॉच वॉकिंग होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे वेंट वॉकिंग दिया, I went walking on the, uh, on the sea beach. तो इसको देखो यहाँ पे, uh, वेंट वॉकिंग हो सकता है, एक्चुअली वॉच वॉकिंग ज़्यादा बेहतर होता, ठीक है। So a small but strange creature emerged from its hole while I, I went, I or I was walking on the sea beach. I was होता तो बेटर होता, लेकिन I went walking भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। I went walking मतलब, आ, मैं वहाँ पे चल रहा था, ठीक है। So I went walking on the sea beach, ठीक है। वॉच वॉकिंग मोर अप्रोप्रिएट, लेकिन वहाँ पे वेंट वॉकिंग हो सकता है बिकॉज ये जो है आपका पास्ट जो है आपका यहाँ पे आपका पास्ट कंटिन्यूस है, ठीक है। और ये आपका पास्ट सिंपल है, जो, जो मतलब सडन होता है, इमर्ज, देखो पास्ट सिंपल में लिखा हुआ है, और ये जो है आपका पास्ट कंटिन्यूस, फर्स्ट वाला जो है पास्ट कंटिन्यूस होता है, सेकंड वाला आपका पास्ट सिंपल होता है, ये आपको पढ़ाया गया है। तो यहाँ पे क्या हो गया, small but strange creature emerge from its hole while I went walking on the sea beach, ठीक है, ओके। यहाँ पे वॉच वॉकिंग ज़्यादा अप्रोप्रिएट होता है, लेकिन वॉच वॉकिंग नहीं दिया है, एम हेड या वॉक तो नहीं होगा, तो एक ही ऑप्शन बचता है, दैट इज वेंट वॉकिंग। इस तरह से आप इसको कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, a number of officer are waiting in dash room to meet the chairperson, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा, आ, देखो, आ, यहाँ पे एंटी, एन, एंटे, एंटी या फिर आपका जो अल्ट्रा, ऐसा कुछ नहीं होता, एक आपका सब रूम होता है, ठीक है। ऑफिसर जो है सब ऑफिस, सब रूम इस तरह से होता है, तो यहाँ पे इसका आंसर सब हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट प्रीफिक्स होगा इसका, सब रूम होगा। A number of officer are waiting in the sub room to meet the chairperson will the correct answer, ठीक है। तो इसका आंसर सब रूम, सब ऑफिस जैसा होता है, इस तरह सब रूम होता है।
ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट देखो, choose the most appropriate word, uh, among the option. Similar बोल रहा है, सिमिलर मतलब सिनोनिम आपको इसका करना है इंप्रूवमेंट का। तो इंप्रूवमेंट का देखो, इंप्रूवमेंट का मतलब कुछ इंप्रूव होना, मतलब this is a positive word, positive word, hindrance is negative, तो पॉजिटिव का सिनोनिम कभी नेगेटिव नहीं हो सकता, तो ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। डिटोरिएशन भी नेगेटिव है तो ये भी एलिमिनेट हो जाएगा। Enhancement is a positive word and preference is also positive, but preference ये नहीं है, ठीक है। इसका मतलब कुछ इंप्रूव होना, मतलब कुछ, कुछ पॉजिटिव इफेक्ट, कुछ ग्रोथ हो रहा है पॉजिटिवली, तो एनहांसमेंट का मतलब भी वही है, दैट्स वाई एनहांसमेंट होगा, प्रेफरेंस नहीं होगा। नेक्स्ट, uh, टेंथ क्वेश्चन देखो, I dash in a 5 star hotel but it is too expensive for me. देखो यहाँ पे इट इज लिखा है, ठीक है, इस क्वेश्चन में क्या लिखा है, इट इज मतलब ये प्रेजेंट टेंस में है, ये आपका ये जो क्वेश्चन है ये प्रेजेंट टेंस में है, तो प्रेजेंट टेंस में है तो आई स्टेड तो नहीं होगा, आई सेल बी स्टेइंग नहीं होगा, आई एम स्टेइंग भी नहीं होगा, क्योंकि ये रह नहीं रहा है। देखो I, I dash in a 5 star hotel but it is too expensive for me, मतलब मैं यहाँ पे अगर रहता तो I am, I was going, I am staying होता, आई एम स्टेइंग ये तो रह ही नहीं रहा है ना, 5 स्टार होटल में रहता तो फिर टू एक्सपेंसिव क्यों बोलता, ठीक है। So I, I was going to stay, मैं रहने जा रहा था but it, it is too expensive for me, ठीक है, मैं वहाँ पे रहने जा रहा था लेकिन ये जो है मेरे लिए ज़्यादा एक्सपेंसिव है, इसीलिए मैं वहाँ पे नहीं रहता हूँ, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा, was going to will be the correct answer, ठीक है। I was going to stay in a 5 star hotel but it is too expensive for me, ठीक है, तो इसीलिए वो मैं वहाँ पे नहीं रह रहा है, इस तरह का यहाँ पे इसका आंसर होगा। नेक्स्ट देखो, uh, leaving the port at last, waving madly at the whale vessel. ये जो दूसरा पैसेज दिया हुआ है, 11 टू 15 नंबर क्वेश्चन, दूसरा पैसेज दिया हुआ है, दूसरा कॉम्प्रिहेंसिव पैसेज, ठीक है। तो मैं डायरेक्टली, uh, पैसेज नहीं पढ़ रहा हूँ, मैं सीधा आपको आंसर बता रहा हूँ, ठीक है। देखो यहाँ पे क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है what was the name of the ship. तो शिप का नेम देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, uh, the voyage from San San Francisco took 8 days and despite the overcrowding aboard the Umatilla. तो उमाटिला यहाँ पे इसका जो है, शिप का नाम है। ये जो सैन फ्रांसिस्को शहर का नाम है, यहाँ पे जो डी, डिया लिखा है ना, ये भी एक जगह का नाम है। अलास्का भी एक जो है एक आइलैंड का एक जगह का नाम है। तो तीनों जगह का नाम है, शिप का नाम उमाटिला है। What must one do to achieve something great, यहाँ पे देखो साफ साफ लिखा हुआ है, अगर किसी को ग्रेटनेस चाहिए तो one must take, uh, risk and pains. That's why the answer will be take risk as well as pains. Then why was Jack pleased? Jack pleased क्यों था? जैक वाज प्लीज्ड बिकॉज यहाँ पे देखो लिखा हुआ है, uh, Jack kept a close eye on Shepherd and was pleased to see that the man lost none of his resolve during the journey. मतलब जो अपना प्रॉमिस था वो कर रहा था, निभा रहा था, दैट्स वाई जैक जो है खुश था। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? Uh, Shepherd acted as per his promise, जैसा शेफर्ड ने प्रॉमिस किया था उस तरह से काम कर रहा था। थर्टीन का आंसर 3 हो जाएगा। नेक्स्ट देखो 14, What could have been a possible reason for Shepherd losing his former vitality, ठीक है, जो, अ, उसका जो फॉर्मर वाइटलिटी था वो क्यों लूज कर रहा था, इसका जो, अ, पॉसिबल रीजन क्या हो सकता है। तो यहाँ पे देखो उसको अच्छे से पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कि शेफर्ड, अ, देखो यहाँ पे, अ, when they approached Dia sailing toward the breathtaking view of mainland Alaska rather than seeming worse for a trip, Shepherd shone with a new vitality. His heart might no longer be pumping blood with his former vigor, but his essence remained strong and his commitment was beyond doubt and the professionalism one extent. तो इसका सिंपल मतलब ये है कि जो शेफर्ड था वो थोड़ा थक गया था, ठीक है, इसीलिए वो जो है अब मतलब उसको अ, मतलब थक गया था, तो वर्स्ट सीमिंग वर्स्ट उसको नहीं लग रहा था, then seeming worse for the trip, उसको वो इस टाइम तक वो थोड़ा थक के मतलब उसके अंदर वाइटल मतलब थोड़ा ये नहीं, मतलब जो आपका स्ट्रॉन्ग एसेंस स्ट्रॉन्ग नहीं दिखता, लेकिन दिख इसीलिए रहा है बिकॉज उसका जो विगर, विगर और एसेंस स्ट्रॉन्ग है, इसीलिए जो है वो इसको एक हिसाब से आप बोल सकते हो एंजॉय कर पा रहे हैं। तो सिंपली इसका मतलब ऐसा ही है। तो, अ, he was tired due to hard labour, बहुत कंटिन्यूस मेहनत करने के बाद वो, हाँ, मतलब, हार्ड लेबर हो मतलब करने के बाद वो टायर्ड हो गया था, that's why he was losing his former vitality. तो इसका आंसर जो होगा टू होगा, ठीक है। कुछ कुछ जगह पे कुछ लोग ही वाज ओल्ड भी सोच रहे होंगे, हार्ट प्रॉब्लम तो नहीं हो सकता, वो अनविलिंग नहीं है, ठीक है, अनविलिंग नहीं है, he promise, that's why this not unwilling, तो प्रॉमिस उसने किया था, अनविलिंग नहीं है। और ओल्ड ये कुछ लोग सोच सकते हैं लेकिन ओल्ड नहीं होगा, यहाँ पे कुछ हमको ओल्ड जैसा कुछ नहीं बोला है, लेकिन उसने मेहनत किया, ये चीज़ देखने के लिए मिल रहा है, ठीक है। उसने जो कंटिन्यूसली कमिटमेंट बियॉन्ड डाउट बोल रहा है ना, वो मतलब काम किया, प्रोफेशनलिज्म उसका एक्सटेंड एक्सेलेंट था, इसका मतलब उसने काम किया था ज़्यादा, इसलिए वो थक गया था, आ, और उस, उसमें जो फॉर्मल वाइटलिटी था वो लूज हो गया था, ठीक है। Next, which of the following is not mentioned in the passage. Passage में क्या नहीं लिखा है? देखो, देखो पैसेज में ओवर क्राउड लिखा है कि नहीं? हाँ, पैसेज में ओवर क्राउड यहाँ पे लिखा है, देखो ओवर क्राउड यहाँ पे लिखा है। उसके बाद और क्या लिखा है यहाँ पे? Jack kept constant watch on Shepherd, इटा हम, हमने देखा था, ये देख सकते हो आप लोग, kept close eye on Shepherd, ये हमने देखा था। उसके बाद देखो Shepherd was a professional sailor, ये भी यहाँ पे लिखा हुआ है, Shepherd was a professional, professionalism was extend लिखा हुआ है। बट यहाँ पे थिक फॉरेस्ट के बारे में नहीं लिखा है, स्नो कवर्ड माउंटेन तो लिखा हुआ है, ocean wild rivers, treacherous passes लिखा हुआ है, बट यहाँ पे ये जो आपका, thick forest ahead of them ये नहीं लिखा है, दैट्स वाई इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका second option will be the correct यहाँ पे। बाकी तीनों लिखा है, ये सेकंड वाला नहीं लिखा है, दैट्स वाई नॉट मेंशन बोला है, तो सेकंड आप ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। देखो क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ चलते हैं, पैसेज वाला क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अब देखो यहाँ पे प्रीपोजिशन है, He is blind, क्या होगा? प्रिपोजिशन हमने बहुत अच्छे से पढ़ा था, मैंने भी पढ़ाया था, सर ने भी पढ़ाया था, याद, याद करने का कोशिश करो जो क्रैश कोर्स के स्टूडेंट या फिर सुपर फिफ्टी बैच के स्टूडेंट हैं, ठीक है, या फिर वीडियो कोर्सेस या स्टडी मटेरियल लिए हुए हैं, उनको पता होगा कि इसका आंसर हमने आपको अक्सर डिस्कस किया था। ये यस, और आपका जो स्टडी मटेरियल के अंदर भी इसका आंसर है, डायरेक्टली हमने टेस्ट सीरीज में भी ये क्वेश्चन दिया था। तो इसका आंसर क्या होगा? ब्लाइंड टू होता है, ब्लाइंड के साथ क्या होता है? He is blind to his own faults, क्या होगा? Blind to his own fault होगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तब चलो, ही हैज़ गिवन, बहुत सिंपल है, he has given up his bad habit, मतलब अपना गिव अप कर देना, बोलते हैं ना गिव अप, छोड़ दो, तो गिव अप, ठीक है, he has given up his bad habit होगा, यूपी ऑफ होगा, ठीक है। Next, what, what did they steal, उन्होंने क्या चोरी किया, ये आपको पैसिव में बनाना है, you have to make the sentence into passive. So what was stolen, क्या चोरी हुआ, क्या चोरी किया उन्होंने, अ, ये एक्टिव में है, उन्होंने क्या चोरी किया, इसका पैसिव क्या होगा, क्या चोरी हुआ, तो व्हाट वाज स्टोलन आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, ये भी डायरेक्टली टेस्ट सीरीज का क्वेश्चन है, ये सब आपको टेस्ट सीरीज में दिया गया था सर, सारे क्वेश्चन डायरेक्टली टेस्ट सीरीज से सारे ये सब क्वेश्चन आए हैं, बस ये पैसेज जो है अलग है, नहीं तो पैसेज नहीं, लेकिन हमने बहुत सारा पैसेज आपको प्रैक्टिस करवाया था, इस तरह का बहुत सारा पैसेज, तो ऑलमोस्ट कह सकते हो कि ऑलमोस्ट सारा क्वेश्चन फॉर ग्रुप ए 95% क्वेश्चन हमारा directly study material test series online classes से आया हुआ है। दैट मीन्स योर, uh, हमारा जो कंप्लीट कोर्स है उसमें से 95% क्वेश्चन जो है आया हुआ है, and that, that's why I am everyone telling the course is successful, ठीक है, सब लोग बोल रहे हैं, स्टूडेंट्स का रिस्पॉन्स भी हमको पता चला कि कोर्स बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल हुआ है। आगे भी हम लोग सेम इसी तरह से मेहनत करेंगे आप लोगों के लिए, और, और, और मतलब इनोवेटिव आइडियाज़, इनोवेटिव कंटेंट और इफेक्टिव कंटेंट आपके लिए लाएँगे, जैसे आपका सबका सक्सेस डेफिनेटली हो सके। तो देखो यहाँ पे his father is an M L A होता है, क्या एम एल ए, ये भी मैंने पढ़ाया था आपको, सर नहीं पढ़ाया था, एन एम एल ए होता है, his father is an M L A, ठीक है, सिंपल। ये सुनो, यहाँ पे एम ए ए से स्टार्ट होता है, एम एल ए, ठीक है, एम एल ए, इस तरह से इसको प्रोनाउंस हम लोग करते हैं, M L A, that's why यहाँ पे एन हो जाएगा, ठीक है, वावल साउंड होता है ये, वावल साउंड कॉन्सोनेंट साउंड पढ़ाया था आपको। Next, he dash his, uh, he dash this work since morning. देखो मॉर्निंग से जब मैंने आपको पढ़ाया था, सर ने भी पढ़ाया था ये चीज़ आपको, कि जो, जो चीज़ बहुत पहले से चल रहा है उसमें हम क्या लगाते हैं, ही हैज़ बीन डूइंग, मतलब इसमें हम लोग present progressive, present perfect progressive लगाते हैं। जो चीज़ बहुत देर से चल रहा है, खत्म होने वाला है लेकिन खत्म हुआ नहीं है, उसमें हम लोग क्या लगाते हैं, प्रेजेंट परफेक्ट प्रोग्रेसिव। तो इसीलिए इसमें क्या होगा, ही हैज़ बीन डूइंग। तो इस तरह से सारे क्वेश्चन सॉल्व हो गए हमारे। आपका लेवल 1 के रीजनिंग का क्वेश्चन भी आपको दे दिया गया था, टीचिंग एप्टीट्यूड का भी दे दिया गया है, और आपका अभी इंग्लिश का भी आपको मिल जाएगा। तो पूरा आपका, अ, लेवल 1 का क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। सेट के हिसाब से भी मैं प्रोवाइड कर दूँगा आपको आंसर की, ठीक है, बहुत जल्दी। तो अगर आपको नेक्स्ट ईयर के लिए ज्वाइन करना है, आपने देखा कि कितना सक्सेसफुल हुआ हमारा कोर्स, 2 साल से हम लोग मेहनत कर रहे थे, पिछले साल एग्जाम नहीं हुआ जिसकी वजह से बहुत दुख हुआ था, लेकिन इस साल भगवान के कृपा से और हमारा मेहनत की वजह से everything is successful for this year. So definitely we will again start our new batch as soon as possible, and if you want to join course, definitely you can WhatsApp, uh, to the number given below. So In this video we'll discuss this much and we'll again meet in another video जिसमें हम लोग लेवल टू का क्वेश्चन आंसर डिस्कशन करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो पे। Thank you.